Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम हैं राष्ट्रीय डिजाइन संस्थान मध्य प्रदेश के वेबसाइट पे। दोस्तों, इसमें जो वैकेंसी निकली है इसके बारे में हम देखते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। आइए चलते हैं अब वैकेंसीज पर, कौन सी पोस्ट निकली है। तो दोस्तों, यहाँ पे हम देख रहे हैं recruitment for the post of warden caretaker on contract basis at National Institute of Design Madhya Pradesh. दोस्तों, National Institute of Design Madhya Pradesh में भोपाल में स्थित है और इसमें वार्डन केयरटेकर की वैकेंसीज पब्लिश हुई हैं और ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आई है। दोस्तों, इसमें जो एप्लीकेशन इनवाइट किया गया है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए इनवाइट किया गया है। इसमें यहाँ पे आप देख लीजिए, मेल कैंडिडेट इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। और इसमें जो वैकेंसीज निकली है प्रथम दृष्टया ये रहेगी पीरियड ऑफ थ्री इयर्स। यहाँ देख लीजिए आप, कॉन्ट्रैक्ट बेस में है पीरियड ऑफ थ्री इयर्स के लिए। अब दोस्तों इसमें देखते हैं नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है। तो दोस्तों नंबर ऑफ पोस्ट है इसमें एक, और जो पे है ये कंसोलिडेटेड पे रहेगा क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बेस में कंसोलिडेटेड पे ही दिया जाता है। इसमें है उनतालीस हज़ार एक सौ अठारह रुपये, उनतालीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये। वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज एक है जो अनरिजर्व के लिए निर्धारित की गई है। अब आइए देखते हैं इसमें और प्रमुख बिंदु क्या-क्या हैं। तो दोस्तों, यदि हम इसेंशियल एजुकेशन की बात करें तो इसमें यदि आप ग्रेजुएट हैं, बीए, बीकॉम, बीएससी जो भी ग्रेजुएट डिग्री है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और आपके पास होना चाहिए कंप्यूटर नॉलेज। ये दो चीज़ें इसके लिए आवश्यक हैं। डिजायरेबल में यदि आपके पास किसी हॉस्टल का एक्सपीरियंस है, उसको मैनेज करने की कैपेसिटी है, एक्सपीरियंस है आपके पास, तो ये यहाँ पे आपको बेनिफिशियल रहेगा। जॉब प्रोफाइल में वार्डन का जो जॉब होता है, सारी चीज़ों को मैनेज करना, डॉक्यूमेंट सब डॉक्यूमेंटेशन करना, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ करनी होंगी। अब आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें एज लिमिट कितनी निर्धारित की गई है। तो दोस्तों, एज लिमिट नौ नौ दो हज़ार बाईस के आधार पर तीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस से एग्जेम्प्टेड है, किसी को नहीं लगेगी। अब यदि हम बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, तो दोस्तों रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट इसमें होना है। टोटल मार्क्स 100 रहेंगे, 120 मिनट का टाइम दिया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए, और इसके बाद टॉप 10 कैंडिडेट्स जो होंगे उनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अब आइए देखते हैं कि स्किल टेस्ट में क्या-क्या होना है। तो दोस्तों इसेंशियल क्वालिफिकेशन में जो कंप्यूटर नॉलेज रखा गया था उसी, उसी पे इसमें, आ, स्किल टेस्ट होना है। तो आइए देखते हैं क्या-क्या होगा। तो इसमें एम एस वर्ड 30 मार्क्स का रहेगा और जिसमें drafting letter, proposal, reports, notes, file advisories जो भी हैं ये रहेंगी, और एम एस एक्सेल 10 मार्क्स का रहेगा। इस तरह से टोटल 45 मिनट का इसमें स्किल टेस्ट होना है। अब आइए देखते हैं कि आपको इसमें फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों उसके पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे कुछ सिलेबस भी दिया गया है। जो रिटन टेस्ट होना है 100 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो रहेंगे वो यहाँ पे दिया हुआ है। English language, overall management and condition of girls hostel, hostel rules, regulation and instruction, hostel security, management, student interaction, ये सारी चीज़ें इसमें रिटन टेस्ट में रहेंगी। अब हम इसमें चलते हैं आपको फॉर्म अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों इसमें जो आपको फॉर्म सबमिट करना है तो आपको करना पड़ेगा ऑफलाइन। यहाँ पे दिया हुआ है only female candidate should fill up the application in the prescribe format and attach copies of education qualification experience यदि है, ये सारी चीज़ें। And application must send their application in the attach format for the post to his office in a sealed envelope clearly superscribed paper, sorry envelope के ऊपर आपको लिखा, आप लिखेंगे application for the post of warden oblique caretaker on contract basis, और इसको आपको भेजना होगा रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट से, रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट से इसको आपको भेजना होगा। और ये कहाँ जाएगा? The administrative officer, establishment section, national institute of design, Madhya Pradesh, village Acharpura, ईंट खेड़ी, ईंट खेड़ी, भोपाल, डिस्ट्रिक्ट भोपाल, स्टेट मध्य प्रदेश, और ये इसमें जाएगा। Application sent by any other mode shall not be entertained. यदि और किसी माध्यम से आप एप्लीकेशन सेंड करते हैं तो वो अमान्य होगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लें दोस्तों तो last date for receiving of application is nine September 2022 और इसमें जो ऑफिशियल वेबसाइट दी हुई है इसको आप देख लीजिए। यहाँ से आप इसका जो एप्लीकेशन फॉर्मेट है उसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये है W W dot N I D M P dot A C dot in. इस तरह से संपूर्ण नोटिफिकेशन है। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट जॉब नोटिफिकेशन में के साथ। आप सबको धन्यवाद।